तो हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है Priyanka की रसोई में। तो आज हम बनाएँगे एक नई तरीके से अचार जो कि चले सालों साल बिना धूप के। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। तो यहाँ जो है हमने आम को अच्छे से धो करके और पोंछ करके ले लिया है। तो यहाँ हम अब आम को जो है पीसेस में इसे हम काट लेते हैं। तो इसे छोटा बड़ा जो भी साइज़ रखना चाहते हैं उस साइज़ के आप इसे काट लें। तो देखिए यहाँ जो है हमने सभी आम को जो है काट लिया है। तो हमारे पास जो है जो जो फांसू था जिसे हम लोग सब्ज़ी काटते हैं वो जो है वो भी टूट गया था। तो हम लोग इस तरीके से आम को काट रहे हैं। तो देखिए यहाँ हमारा सारा आम जो है कट काट करके तैयार हो गया है। तो अब जो है इसमें हम ढेर सारा नमक डाल देंगे। तो यहाँ जो मेरी दोनों बेटी जो कह रही है वो बोल रही है कि जो मैं मैं नमक हल्दी मिलाऊँगी। तो मैंने कहा अच्छा चलो ठीक है मिला लो। देखिए यहाँ पे मेरी बेटी जो है इसमें नमक हल्दी डाल दी है। और अब जो है इसे हम अच्छे से आम के साथ मिक्स कर देंगे। और मिक्स करने के बाद जो है इसे हम दो से तीन दिन के लिए धूप लगाएँगे। तो देखिए दो से तीन दिन हो गया है और हमारा अचार जो है वो भी अच्छे से जो है वो पानी छोड़ दिया है। तो मैं इसे आपको चला करके दिखाती हूँ। तो देखिए हमारे अचार में जो है कितना सारा पानी निकला है। तो हम जो है इस पानी को नहीं फेंकेंगे, इस पानी को जो है हम अचार में ही डालेंगे। तो चलिए दूसरे दिन और हम धूप लगा देते हैं। तो देखिए इसे हमने फिर से धूप लगा दिया है और इसे हम फिर एक बार ऊपर नीचे कर लेते हैं। तो देखिए हमने इसे ऊपर नीचे कर लिया है। तो चलिए अब इसमें हम मसाले डालेंगे, तो उसकी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ जो है हमने सौंफ ले लिया है। तो सौंफ जो है यहाँ पर चार बड़े चम्मच सौंफ लेंगे और सेम क्वांटिटी में यहाँ पर हम जीरा लेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने जीरा भी ले लिया है और इसके साथ ही हम मेथी ले लेंगे चार बड़े चम्मच। तो ये हमारे अचार जो है सौंफ और मेथी से ही बहुत टेस्टी बनती है। तो अब इन सभी को जो है हम एक साथ मिक्स कर देंगे। और इधर जो हमने पैन गर्म होने के लिए रख दिया था लो फ्लेम पे। तो अब जो है हम यहाँ पर मसालों को अच्छे से गर्म करेंगे एक अच्छी खुशबू आने तक। तो खुशबू तो आपके तक नहीं पहुँचेगी, लेकिन ये जब गर्म हो जाएगा तो इसका कलर जो है चेंज हो जाएगा।
तो देखिए हमें जो मसाला जो है लो फ्लेम पे ही गरम करना है। अगर हम हाई फ्लेम पे गरम करेंगे तो हमारा मसाला जल जाएगा। तो यहाँ हमारा मसाला जो है गरम हो गया है। तो अब इसमें हम दो चम्मच अजवाइन डाल देंगे और अजवाइन को जो है यहाँ पे ज़्यादा नहीं गरम करना है और हमारे मसाला जो है वो गरम है तो अजवाइन भी उसी के साथ गरम हो जाएगा। अब यहाँ पर हमारा मसाला गरम हो गया है तो अब इसे हम निकाल लेंगे। और यहाँ पर अब हमने पैन वापस से गैस पे रख दिया है तो अब यहाँ पर हम सरसों डाल देंगे और आप चाहे तो यहाँ पे काली पीली दोनों सरसों मिक्स करके ले सकते हैं या फिर काली या पीली ले सकते हैं। तो यहाँ पे सरसों को भी हम अच्छे से गरम कर लेंगे। तो देखिए हमारा सरसों भी जो है वो अच्छे से गरम हो गया है। तो आप देख सकते हैं सरसों जो है पैन में अच्छे से डांस कर रहा है। तो अब हमारा सरसों जो है वो गर्म हो गया है तो अब इसे भी हम निकाल लेंगे। तो देखिए हमने सेम प्लेट में जो है मसालों के साथ हमने सरसों को भी निकाल लिया है और हमारे मसाले जो है वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है। तो देखिए हमारा मसाला ठंडा हो गया है तो अब इसे हम ग्राइंडिंग जार में डाल देंगे और दरदरा मसाला हम पीस लेंगे। तो अचार का मसाला जो है वो दरदरा होता है तभी अच्छा लगता है। तो इसे हमें फाइन पाउडर नहीं बनाना है, सिर्फ़ दरदरा पीसना है। तो देखिए यहाँ पे हमने मसाला जो है दरदरा पीस लिया है और अब जो है यहाँ पर हम आम ले लेते हैं और एक बार इसे हम ऊपर नीचे करके चला देंगे। तो हमने इसमें से पानी नहीं निकाला है। पानी डालने से नहीं निकालने से ये होता है कि जो हमारा अचार जो है ख़राब भी नहीं होता है और अचार में जो है एक अच्छा एक्स्ट्रा खट्टापन आता है, जो कि खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो ये मेरी नानी की रेसिपी है। मैंने बहुत याद करने के बाद इस बार फिर से मैंने अचार डाला है। तो मैंने पिछली बार इस तरीके से अचार डाला है तो बिना धूप लगाए मेरा अचार अभी तक चल रहा है। तो अब जो है यहाँ पे हम इसमें मसाले डाल देंगे और एक चम्मच हल्दी डालेंगे, क्योंकि पहले हमने हल्दी डाला हुआ था। और यहाँ पे हम धनिया पाउडर डालेंगे चार बड़े चम्मच। और सेम क्वांटिटी में यहाँ पे हम लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे। तो लाल मिर्ची पाउडर भी चार चम्मच डालेंगे, क्योंकि हमारा अचार जो है ना तीखा चटपटा हो तभी अच्छा लगता है। और यहाँ पे एक चम्मच नमक डालेंगे, क्योंकि नमक हमने पहले डाल रखा है। और एक अच्छी कलर लाने के लिए जो है यहाँ पे दो बड़े चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे।
तो देखिए हमने मिर्ची पाउडर डाल दिया है और अब यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कलौंजी डालेंगे, जिसे मंगरेल भी कहा जाता है या ऑनियन सीड्स। तो कलौंजी को जो है यहाँ गरम नहीं मैंने किया है। कलौंजी को गरम नहीं किया जाता है, नहीं पीसा जाता है, नहीं तो हमारा जो अचार है ना वो कड़वा लगेगा। तो अब इसे हम यहाँ पे मिक्स कर लेते हैं मसालों के साथ। तो यहाँ आप के पास यदि हींग है तो इसमें हींग डाल सकते हैं। मैं बाद में डाल लूँगी, इस समय मेरे पास नहीं है। तो देखिए हमने मसालों को आम के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। तो अब जो है यहाँ पर हमने 250 ग्राम सरसों का तेल ले लिया है। अचार जो है वो सरसों के तेल में ही अच्छा लगता है। तो हमने यहाँ पे तेल को गरम नहीं किया है, हमने कच्चा तेल ही अचार में यूज़ किया है। क्योंकि जब हम अचार को धूप में डालेंगे ना तो तेल जो है वो गर्म हो जाएगा। तो हमने अचार में तेल डाल दिया है और इसे अब हम अच्छे से ऊपर नीचे करते हुए चलाएँगे। तो अगर हम में तेल अगर इसमें कम लगेगा तो हम बाद में इसमें डाल देंगे। तो देखिए हमने आम को जो है अच्छे से मिक्स कर दिया है मसालों के साथ। तो देखिए हमारा आम जो है मसालों के साथ अच्छे से कोट हो गया है। तो ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा से कोट हो गया है। देखिए तो हम इसे एक दिन का अभी धूप लगाएँगे, उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए यहाँ जो है हमने एक दिन का धूप लगा लिया है और हमारा जो है अचार अच्छे से मसालों के साथ कोट हो गया है। तो मैं इसे एक बार और आप सबके से चला करके दिखाती हूँ कितना अच्छा से ये बन करके तैयार हुआ है। तो देखिए मैं यहाँ पे एक अचार उठा करके दिखाती हूँ, मसाला कितना अच्छा से इस आम में कोट हो गया है। तो इसे जो है हम अभी और धूप लगाएँगे। तो यहाँ पे देखिए दो दिन के बाद जो है, है हमारा अचार जो है बन करके तैयार हो गया है। तो मैंने यहाँ पे हींग इसमें ऐड कर दिया था, तो यहाँ मैं आपको हींग दिखा रही हूँ। और दो दिन के बाद जो है हमारा अचार बहुत अच्छे से बन करके तैयार हो गया है। तो आप इसमें देख सकते हैं कितना सारा तेल जो है वो ऊपर आ गया और हमारा अचार भी बहुत अच्छा बन करके तैयार हो गया है। तो अब आप इस अचार को जो है सालों साल स्टोर करके रख सकते हैं बिना धूप लगाए।
तो इस तरीके से यदि आप अचार बनाते हैं ना तो सिर्फ़ एक बार आप धूप लगाएँगे और उसके बाद एयर टाइट कंटेनर में बंद करके रख देंगे। तो बाद में आप इसमें धूप नहीं भी लगाएँगे तो भी हमारा अचार ख़राब नहीं होता है। तो एक बार इस रेसिपी को जो है आप सब ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। तो अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो चैनल को जो है लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फैमिली फ्रेंड्स में और सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करें कि जो रेसिपी कैसी बनी है। तो अब इसे आप जो है इस अचार को आप एयर टाइट कंटेनर में बंद करके सालों साल चला सकते हैं। Thanks for watching. मिलते हैं फिर एक और नई रेसिपी के साथ।